हेलो नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मार्केट ओपन होते ही आप कैसे मार्केट के पूरे अच्छा लेवल निकाल सकते हैं कि मार्केट कहां पे जाके रिवर्स हो सकता है, कहां पे मार्केट मुझे एक बेस्ट रेट दे सकता है, ये सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। ये एक पेड वीडियो होने वाला था, लेकिन मैंने सोचा कि इसको यूट्यूब पे डाल देता हूं ताकि मेरे जो भी भाई है जिसके पास पैसे नहीं है पे करने के लिए, वो भी इस वीडियो से सीख सकते हैं। तो आप इस वीडियो को अच्छे से देखना, समझ के देखना और देखना कि कितना बेस्ट नॉलेज मैं आपको इस वीडियो में देता हूं। ये मेरा प्रॉमिस रहा कि इस वीडियो में आपको बेस्ट नॉलेज मैं आपको देने वाला हूं और शायद ही कभी भी आपको ऐसा नॉलेज कोई यूट्यूबर आपको दिया होगा, वो भी फ्री में। ओके, तो कैसा नॉलेज दूंगा, क्या होगा, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। ओके, तो चलिए सबसे पहले मैं आपको नॉलेज देने का कोशिश करता हूं। पूरा वीडियो देखना बिना स्किप किए, तभी आपको समझ में आएगा। दोस्तों यहाँ पे मैं दो चीज़ दो चीज़ यहाँ पे लूँगा। एक तो मैं कैंडल को कैंडल का मेजरमेंट करूंगा और दूसरा मैं क्या करूंगा कि fib level से मैं लेवल निकालूंगा। मार्केट के फर्स्ट क्या करूंगा, फर्स्ट कैंडल बनने देना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, Nifty 50, फिन निफ्टी या बैंक निफ्टी, आप जिसमें भी लेवल निकालना चाहते हैं वो इंडेक्स आपको सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको क्या करना है, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम आपको सेलेक्ट कर लेना है। पाँच मिनट का टाइम फ्रेम आपको सेलेक्ट कर लेना है। ओके, ये दो चीज़ कर लेना है। मैं आपको बैंक निफ्टी में लेवल निकाल का लेवल निकालना सिखा रहा हूँ क्योंकि बैंक निफ्टी काफ़ी लोगों का फेवरेट है, तो इसलिए मैं बैंक निफ्टी का बता रहा हूँ। कल एक वीडियो आएगा कि इस लेवल, जो लेवल मैं आपको बता रहा हूँ उस लेवल पे आप ट्रेड कैसे कर सकते हैं, स्टॉप लॉस कितना लगा सकते हैं, कल वो वीडियो आने वाला है। आज पहले ये सीखो। ओके दोस्तों, सबसे पहले ये पाँच मिनट का कैंडल बन गया, तो मैं क्या करूंगा, इसका 50% लेवल निकालूंगा। सबसे पहले हमें ये करना है, फर्स्ट पाँच मिनट का जब कैंडल बन जाता है तो इसका 50% का लेवल निकालना है। तो यहाँ पे मेजर करने वाला है, इसको क्या करना है, सिंपली आपको हाई पकड़ के लो से ले, ले आना है। तो ये बीच में जो है, बीच में जो आ गया वो 50% का लेवल आ गया। तो हमें क्या करना है, 50% के लेवल को ऐसे मार्क कर देना है। बस पहला हमारा जो काम रहना चाहिए यही होना चाहिए कि पहले पाँच मिनट के कैंडल को 50% वाला जो लेवल है उसको मार्क कर दिए। अब दूसरा हमें क्या करना है, दूसरा हमें क्या करना है कि fib level निकालना है और fib level निकाल के इसका जो हाई है, फर्स्ट कैंडल का जो हाई है, अगर मान लो कि ऊपर वाला लेवल निकालना है तो हमें क्या करना है, हाई पकड़ना होगा, नीचे वाला लेवल निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, लो पकड़ना होगा। समझ में नहीं आ रहा है तो चलिए मैं आपको अच्छे से चार्ट पे समझाने का कोशिश करता हूं। तो ये मैं ऊपर का लेवल निकालता हूं। तो सबसे पहले पाँच मिनट के जो कैंडल है हाई, पाँच मिनट के जो कैंडल है उसका हाई पे क्लिक करके हमें क्या करना है, फिफ्टी परसेंट वाला लेवल के पास लाना है। तो ये फिफ्टी परसेंट वाला के लेवल के पास हम लेके आ गए, ठीक है।
तो ये 50% वाला के लेवल के पास हम लेके आ गए। ओके, अब हमारा जो है ऊपर का जितना भी लेवल है, इंपॉर्टेंट लेवल की मार्केट कहां से रिवर्स हो सकता है, किसको ब्रेक करके मार्केट कहां तक जा सकता है, ये सब कुछ हमें पता चल गया। ये fib level का मैं सेटिंग भी बताने वाला हूं आपको कि इसका क्या सेटिंग होने वाला है। ओके, तो आप लोग ये जो लर्निंग वीडियो है ना भाई, ये लर्निंग वीडियो देखोगे तभी जाके आप सीखोगे। स्ट्रेटजी के पीछे भागोगे, स्ट्रेटजी के पीछे भागोगे तो कुछ नहीं होने वाला है। ये जो लेवल है ना, ये लेवल मैं आपको बता रहा हूँ, और कल मैं आपको बताऊंगा इसके ऊपर एक बेस्ट स्ट्रेटजी जिसका एक्यूरेसी 90% होता है, और स्कैल्पिंग अगर आप करते हो तो स्कैल्पिंग करके ही बहुत पैसे कमा सकते हो इस स्ट्रेटजी पे। तो वो वीडियो कल आने वाला है। ओके, तो यहाँ पे देख रहे हो हमारा लेवल निकला है, इसको हम पहले क्या करते हैं, मार्क कर देते हैं, मार्क कर देते हैं। एक लेवल ये हो गया, एक लेवल ये हो गया, ओके, एक लेवल ये हो गया, ये ऊपर साइड का लेवल है। एक सेकेंड मैं इसको थोड़ा सा मिला देता हूँ, ये हो गया, और एक लेवल हमारा ये हो गया। तो ये सारा जो है ऊपर का लेवल हमें नहीं मिल गया। अब यहाँ पे आप देख रहे होगे मार्केट उसी लेवल से रिवर्स हो रहा है भाई, जिस लेवल को मैंने फर्स्ट पांच मिनट के कैंडल से ड्रॉ किया है उसी लेवल से मार्केट क्या कर रहा है, रिवर्स हो रहा है। तो अब आपको बस ये पहचानना होगा कि मार्केट कहां से रिवर्स हो रहा है और कैसे ट्रेड करना है। लेवल निकालना तो आप इस वीडियो से सीख जाओगे, फिर आपको मैं बताऊंगा दूसरे वीडियो में कि कैसे आप क्या कर सकते हो कि वो निकाल सकते हो, ट्रेड ले सकते हो इस लेवल पे। तो दोस्तों यहाँ पे देखो, सबसे पहले हम ये लेवल ड्रॉ किए। यहाँ पे मार्केट क्या हुआ, यहाँ पे मार्केट रिवर्स होने का चांस नहीं था क्योंकि इतना बड़ा बड़ा कैंडल था और लेवल के पास मार्केट रेड कैंडल नहीं बना रहा था। ओके, तो रिजेक्शन नहीं ले रहा था, तो हम सोचे कि भाई ये लेवल अब वर्क नहीं कर रहा है, नेक्स्ट लेवल वर्क कर सकता है। नेक्स्ट लेवल भी रिवर्सल उतने अच्छे से नहीं किया, और चाहे तो हम नेक्स्ट लेवल पे एक स्कैल्पिंग बना सकते हैं और trade भी मिलता, बीस तीस पॉइंट आराम से मिल जाता। तो ये कल मैं आपको बताऊंगा कि कैसे मैं बना सकता था। और थर्ड लेवल पे आप यहाँ पे देख रहे होगे भाई, यहाँ पे जो है थर्ड लेवल पे क्या हुआ कि स्ट्रांग रिवर्सल हुआ और मार्केट पूरा वहीं से क्या हुआ, मार्केट पूरा वहीं से रिवर्स हो गया और इतना बड़ा पॉइंट हमें देखने को मिला है। ये हो गया ऊपर के लेवल। अब हम नीचे के कैलकुलेट करेंगे कि नीचे के लेवल हम कैसे निकाल सकते हैं। दोस्तों अगर आप fib level अच्छे से यूज करना सीख गए तो आप मार्केट का तो आधा से ज़्यादा चीज़ तो सीख ही गए, क्योंकि fib level काफ़ी बेस्ट काम करता है। ओके, तो यहाँ पे देख रहे हो मार्केट यहीं से रिवर्स हुआ और काफ़ी बेस्ट रिवर्सल यहाँ से मिला है। इसमें और भी बहुत सारे चीज़ है, रेगुलर वीडियो देखोगे, रेगुलर वीडियो इस पे आएगा, एक पहले भी वीडियो आया था वो भी काफ़ी बेस्ट काम किया। अब चलिए मार्केट का नीचे का लेवल हम लोग निकालते हैं कि नीचे का लेवल कैसे निकाला जाता है। तो नीचे के लेवल निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले fib level लेना पड़ेगा और जो पाँच मिनट के कैंडल है इसके लो को पकड़ के फिफ्टी परसेंट के लेवल तक मैच करना पड़ेगा।
तो पाँच मिनट के कैंडल को ले लिए और फिफ्टी परसेंट के जो लेवल है उसको हम क्या किए, मैच कर दिए। अब ये देख रहे होगे नीचे पे हमें इतना सारा लेवल देखने को मिलता है, इतना सारा लेवल देखने को मिलता है। इसमें भी बहुत सारे प्रो टिप्स है, बहुत सारे चीज़ है जो कि मैं आने वाले हर वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, ताकि आप fib level पे अच्छे से वर्क करके पैसे कमा सकते हो। तो ये सब हमारा जो है नीचे का fib level है। ओके भाई, ये देख रहे हो आप, ये नीचे का fib level है। इतना इजी वे में आप लोग क्या कर सकते हो, लेवल ड्रॉ कर सकते हो। जिसको ज़्यादा कुछ नहीं मार्केट के पता है वो भी ये लेवल से अच्छे से ड्रॉ कर सकता है, बस पहले आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख रहे हो कि यहाँ पे जो लेवल मैंने ड्रॉ करके रखा है उसी लेवल से मार्केट क्या हुआ, उसी लेवल पे कंसोलिडेट हो रहा है, मार्केट वहीं पे कंसोलिडेट कर रहा है। बस ये देख रहे हो लेवल कितने अच्छे से वर्क कर रहा है। अब यहाँ पे जैसे ही हमें स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल देखने को मिलेगा उसके हाई पे हम लोग ब्रेक करके एक अच्छा सा स्कैल्पिंग कर सकते हैं। तो ये मैं आपको कल बताने वाला हूँ कि कल कैसे आप इसके हाई पर करके आप स्कैल्पिंग कर सकते हो। और ये एक दिन नहीं भाई, ये एक दिन नहीं, बहुत मतलब ये हमेशा वर्क करता है, रोज वर्क करता है ये लेवल। ये लेवल आपको रोज वर्क करता है, एक दिन दो दिन वर्क नहीं करता है, रोज वर्क करता है। ये इतना बेस्ट लेवल है। आप जाके बैक टेस्ट करना, क्योंकि मैं अभी अगर आपको बैक टेस्ट करके दिखाऊं तो ये आठ मिनट नौ मिनट का वीडियो तो अभी ही हो चुका है भाई, एक घंटा का वीडियो हो जाएगा। ओके, तो आप लोग बैक टेस्ट करना। अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि इसका सेटिंग क्या रहने वाला है, ये जो fib level है इसका सेटिंग क्या रहने वाला है। तो सेटिंग मैं आपको बता दूं, आप लोग चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो या आप लोग चाहो तो लिख सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे वो आप कर सकते हो, या बार बार वीडियो भी देख के सीख सकते हो। तो यहाँ पे सेटिंग में गए और भाई ये देख रहे हो कि ये आप देख लेना, ये मैं सेटिंग कुछ इस तरह से लगा के रखा हूँ। ये जीरो पॉइंट का लेवल है, zero point two three six का, zero point three eight two, zero point five, zero point six one eight, मतलब सब कुछ तो आपको दिख ही रहा होगा, बोलूँ क्या। तो यही सब कुछ है, यही मैं लेवल ऐसे ड्रॉ करता हूँ और यही हमारा जो है वो सेटिंग है भाई। ओके, तो इतना अच्छे लेवल से आप लेवल निकाल सकते हैं। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट कर सकते हो। और क्या मैं इसके ऊपर एक स्ट्रेटजी लेके आऊँ कि ये लेवल निकालना तो आप सीख गए, लेकिन कैसे फाइंड करें कि वहाँ से मार्केट रिवर्स होगा तो कैसे ट्रेड किया जा सकता है, तो इसके ऊपर मैं कल वीडियो बनाऊंगा। अगर आप बोलोगे कि भाई इसके ऊपर कैसे ट्रेड ले ताकि हम लोग रोज़ बेस्ट प्रॉफिट करें, तो आप कमेंट करके बताओ, ताकि मैं कल एक अच्छा सा वीडियो इसके ऊपर लेके आऊँ। और तगड़ा वीडियो रहेगा, काफ़ी मज़ा आने वाला है भाई, काफ़ी मज़ा आने वाला होगा। आप लोग तो जानते ही हैं राज भाई का जो भी वीडियो रहता है काफ़ी बेस्ट रहता है और काफ़ी अच्छा रहता है उसमें। ओके, तो इस लेवल को मैं हटा देता हूँ। आप देख रहे होगे फर्स्ट कैंडल पे कितना अच्छा रिवर्सल दिया हुआ है। ओके, और कौन कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए ये भी आप बता सकते हैं, ताकि मैं उसी टॉपिक पे ऊपर वीडियो बनाऊँ और उसी टॉपिक के ऊपर वो हो जाए, क्या बोलते हैं उसको, कि आप लोग को ट्रेड कर सके। ओके, और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, धमाका स्ट्रेटजी पे लगातार लोग प्रॉफिट करना है, मेरा Premium Group लोग ज्वाइन करके प्रॉफिट कर रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हो कि धमाका स्ट्रेटजी भी ज्वाइन कर सकते हो, Premium Group भी ज्वाइन कर सकते हो, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में ग्रुप होगा, वो Telegram group वो ज्वाइन कर लो, वहाँ पे आपको नंबर मिल जाएगा, टेलीग्राम पे नंबर भी मिलता है, बहुत सारे डिटेल्स मिलता है, तो Telegram group जरूर ज्वाइन कर लो ताकि आप लोग को अपडेट मिलता रहे, मेरे बारे में जो भी अपडेट है वो अपडेट आपको मिलता रहे। ओके, तो चलिए, आप I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय दोस्तों।